जय मिथिला। MithilaTak News में हम सरोज झा अहाँ सब लोकनिके स्वागत करै छी। अहाँ सबके बता दी, अखन तक हम साक्षात्कार कोनो भी स्टूडेंटके नहि लेने छलहुँ। आइ हमर पहिल इंटरव्यू अछि। पापा की परी मिमिक्री बनै छै, पापा की परी, पापा की परी, लेकिन आइ जे छै से हम रियलीमे पापा की परीसँ अहाँ सबसँ हम मिला रहल छी जे छियासठवीं bpsc के परीक्षा भेलै, रिजल्ट निकललै तऽ अपन ई मधुबनी जिलासँ आकांक्षा सिंह उत्तीर्ण भेलथि हेँ। हुनकासँ हम बात करै छी, जानकारी लै छी, ओ bpsc कतेक मेहनत केलथि, केना प्रिपेयर केलथि आओर किनकर किनकर सपोर्ट भेटलनि आओर ओ उत्तीर्ण भेली। सबसँ पहिले अपनेके MithilaTak News में स्वागत अछि।
बहुत बहुत धन्यवाद।
अपन परिचय आओर बैकग्राउंड एजुकेशन बारेमे कनिक अपनेके बतेबै।
हमर नाम आकांक्षा सिंह छै। हमर पिताजीके नाम भेलै ठाकुर एन पी सिंह। ओ प्रिंसिपल छथिन एम्हर इंडियन पब्लिक स्कूलमे। हमर दादाजी भेलखिन कपिल देव सिंह। ओ यहाँ जिला न्यायालयमे वकील छथिन। हमर प्रारम्भिक शिक्षा भेलै दिल्लीसँ। मैट्रिक हम दिल्लीसँ केलहुँ केलहुँ आओर बादमे हम इंटर अपन गुड़गाँवसँ केलहुँ। बादमे हम एम्हर आबि गेलियै और यहाँ से मैंने अपना ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन दोनों आर के कॉलेज मधुबनी से किया।
अपनेके ई एतऽ नहि रहै छलथि हेँ, दिल्ली रहै छलथि हेँ, लेकिन हमरा बहुत खुशी भेटल जे शुरुआत केलथि ओ मैथिली भाषामे शुरुआत केलथि, लेकिन हिनका पुते नहि सम्हारल भेलनि तैँ ओ हिन्दी बाजि देलथि, लेकिन हमरा बहुत खुशी भेटल जे मिथिलाके बेटी छथि आओर मैथिलीसँ शुरू केलथि। अच्छा, अपनेके जे bpsc केलियै तऽ एहिसँ पहिले अपने तैयारी करै छलियै किछुके?
जी, शुरुआतमे हमर रुझान छलै NEET के तरफ।
अच्छा।
हमर चाहै छली कि हम पहले डॉक्टर बनी, ओकरा बाद हम यूपीएससी के तरफ जाइ। लेकिन दो तीन अटेम्प्ट देने के बाद हमर जब सिलेक्शन नहि भेलै तब हमर दादाजी कहलखिन कि जाओ तुम, हो सकता है डॉक्टर नहीं तो ऑफिसर बनो। तब हम अपन पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद हम पहली बार परीक्षा में बैठ बैठी बैठी मैं और bpsc में 2020 में, और फिर बस शुरू शुरू हो गया bpsc का जर्नी। पीटी हुआ, फिर मेंस और फिर बाद में इंटरव्यू था, अब रिजल्ट आया है।
पहिल अटेम्प्ट अछि।
जी।
NEET NEET के अहाँ तैयारी करै छलहुँ, NEETसँ आ bpsc तरफ रुझान देलियै, एलियै आ पहिल अटेम्प्टमे अहाँ निकालि लेलियै, ई तऽ बहुत बड़का चुनौतीके बात छल अहाँके लेल, तऽ फेर केना ई केलियै?
जी, सबका साथ था इसमें और रुझान पहले से था, बचपन से सुना था यूपीएससी के बारे में परिवार में सबके सबसे, तो रुझान इसकी तरफ था। दसवीं में क्योंकि साइंस की तरफ भी था थोड़ा इंटरेस्ट, तो सोचा कि साइंस से जब किया है बायो से तो पहले एमबीबीएस किया जाए, उसके बाद। तो जब नहीं हुआ तब, लेकिन फिर भी मैं जैसे रोज़ का करंट इवेंट्स होता है, अपन अखबार होइ छै, ओ सब पढ़ हमेशा पढ़ै छलियै। अपन हिस्ट्रीके किताब हो गेल, ज्योग्राफी, ई सब अपन साथ साथमे पढ़ै छलियै।
साइंसके साथ अपन हूँ पोस्ट ग्रेजुएशन।
साइंस के साथ अपन पोस्ट ग्रेजुएशन के समय जब तक हम NEET के जब मैं NEET की तैयारी कर रही थी तब तक तो सिर्फ NEET की ग्रेजुएशन तक। जब पीजी में जब मैं आ गई तब मैंने साथ साथ में किताबें खरीदना शुरू किया। पिछले टॉप पिछले टॉपर्स को जब मैं देखती थी, उनसे सुनती थी कि वो क्या किताबें पढ़ते हैं, तो वो सब मैंने मंगाना शुरू कर दिया था। और फिर उसके साथ साथ मैंने तैयारी फिर होती रही। तभी पोस्ट ग्रेजुएशन का उसी का नतीजा था कि पोस्ट ग्रेजुएशन के एग्ज़ाम्स के जस्ट बाद मैं bpsc की परीक्षा में बैठी थी और पहले ही अटेम्प्ट में ये हो गया।
कोन सा रैंक अछि?
वन थर्टी सेवन।
थर्टी सेवन। तऽ एहिमे किनकर योगदान अहाँके छल एहि आगाँ बढ़बैमे?
पूरा परिवार के, पूरा परिवार के हमेशा से सबके योगदान छलै।
पूरा परिवार।
दादाजी, दादी माँ, माँ पापा, एवं भाई बहन सब सब साथ।
सब सपोर्ट। पढ़ाइके स्ट्रेटजी की छल?
bpsc के तऽ bpsc के हमरा लगै छै कि सबसँ पहिले अहाँके स्टैटिक बुक्स जे होइ छै हमर हमर सबके, जेना हिस्ट्रीके भऽ गेल एंशिएंट इंडिया, हमर आर एस शर्मा, मिडिवल इंडिया के लिए सतीश चंद्रा, फिर मॉडर्न इंडिया के लिए स्पेक्ट्रम, जे बुक्स जे पहिलेके टॉपर्स जे बतेलकनि तऽ उसी हिसाबसँ ओहि किताब सब हम मँगा लेल।
हूँ।
आओर साथ साथमे पीजी के पढ़ाइके साथ, क्योंकि अहाँ सब तऽ जनै छी यहाँ यहाँके पढ़ाइ कॉलेज तऽ जाइके जरूरत नहि पड़ै छै, सब जाइ छै सिर्फ एग्जाम दै लए, तऽ ओकरो एग्जामो मैनेज केलियै साथमे, साथमे एकर तैयारी भी शुरू कर देलियै, क्योंकि हमर रुझान छलै कि हमरा तक जाइके छै और हम मैं ज़्यादा समय नहीं अपना वेस्ट करना चाहती थी कि मुझे फिर से एक साल ड्रॉप लेना पड़े, तो साथ में मैं पढ़ाई की।
हूँ।
अब bpsc के लिए स्पेशली मैंने एक किताब ऑर्डर की अपने ऑनलाइन ही, यहाँ पे अरिहंत पब्लिकेशन की एक बिहार आती है और एक लूसेंट आता है जीके। तो लूसेंट को तो भले मैंने उतना रेफ़र नहीं किया, लेकिन अरिहंत की वो जो बिहार की किताब आती है जिसमें बिहार के बारे में स्पेशली यहाँ की जोग्राफ़ी के बारे में, यहाँ के इतिहास के बारे में सब कुछ उसमें मेंशन होता है। तो जब हम पूरे देश के बारे में पढ़ते हैं तो साथ साथ में हम बिहार के बारे में भी पढ़ते रहें। चाहे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में जब हमने पढ़ा तो हम बिहार के बारे में पढ़े कि यहाँ पे वीर कुंवर सिंह का क्या रोल था, तो साथ साथ में हमारा होता रहेगा। तो यही मेरी स्ट्रैटेजी थी। और फिर जब इस, इसका आया, जब डेट आया पीटी का, तो उससे एक महीने पहले मैंने साल भर के जितने भी करंट इवेंट्स थे बिहार में जो थे, जीएस और पिछले जो पेपर्स थे मॉक टेस्ट पेपर्स, वो देखे एक बार, और फिर देखा कि कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं हमारे पीटी एग्ज़ाम में। तो फिर उस उस हिसाब से मैंने करंट इवेंट्स अपना प्रिपेयर किया। उसमें थोड़ा साइंस के बारे में भी पूछा जाता है, तो साइंस मेरा पहले से ही बेहतर था क्योंकि मैंने NEET की तैयारी की थी, तो वो एक तरह से मेरे लिए एक लकी ही साबित हुआ, सपोर्टिंग हुआ।
हाँ, सपोर्टिंग पहले से था।
थोड़ा एप्टीट्यूड का टेस्ट आता है, मैथ्स भी होती है उसके अंदर, तो वो भी मेरी मतलब ठीक थी, तो मुझे उसकी भी तैयारी कोई अलग से करनी नहीं पड़ी। सिर्फ मैंने अपना ये स्टैटिक पार्ट, अपना हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स और करंट पार्ट ज़्यादा फोकस किया और पीटी फिर इसी वजह से हो गया।
एहि पर ज़्यादा फोकस देलियै।
अच्छा, जेना एगो हौआ छै B P S C B P S C पूरा हौआ रहत, मतलब भारी, ओकरा बहुत भारी एग्जाम बुझल जाइ छै। चौबीस घण्टामे अठारह घण्टा पढ़ऽ पड़ै छै, अठारह घण्टा पढ़ै छै तहन बी पी एस सी निकालै छै। की कहऽ चाहब?
जब मैं भी जब पहली बार यहाँ पे आई तो लोगों से यही सुनती थी कि अरे उसने निकाला तो उसने आईआईटी निकाला या उसने bpsc निकाला या यूपीएससी, तो वो अठारह घंटे पढ़ता था। शुरुआत में लगा और लेकिन ये पता था कि ये सच तो है नहीं बिल्कुल, और ये बिल्कुल भी सच नहीं है। अठारह घंटे कोई नहीं पढ़ सकता। ये जो सब एग्ज़ाम है ये पूरा एक से डेढ़ साल की प्रक्रिया है पूरी, तो आप रोज़ अठारह घंटे पढ़ना तो बिल्कुल पॉसिबल नहीं है, लेकिन आप रोज़ पढ़ना वो पॉसिबल है। पाँच से छः घंटा पढ़ेंगे लेकिन रोज़ पढ़ेंगे। जो भी टॉपिक्स हमने डिसाइड किए हैं एक दिन पहले, जो हमने सोचा है कि आज हमें इसे पूरा करना है, तो वो हम ज़रूर करेंगे, चाहे उसमें पाँच घंटे लगे, चाहे वो दो घंटे में हो जाए, चाहे वो आठ घंटे में हो, लेकिन वो पूरा करना है, तो वो इम्पोर्टेंट होता है ज़्यादा।
हौआ नहि मानि कऽ पेशेंस राखी,
पेशेंस रखिए, कॉन्फिडेंस रखिए जी, और रोज़ अपना कंसिस्टेंसी से अपनी रोज़ पढ़ाई, जो स्ट्रैटेजी है, क्योंकि मुझे लगता है किताबें तो वही है, हम भी वही पढ़ते हैं।
कॉन्फिडेंस राखी।
इस बार जिसका नहीं हो पाया है दुर्भाग्यवश, वो भी उन्हों-, उन्होंने भी वही किताबें पढ़ी होंगी।
एहिमे कहल जाइ छै एन सी आर टी एकर कमजोरी होइ छै। सुनै छियै जे चूँकि हम तऽ नहि बैसल छियै एहि एग्जाममे, लेकिन सुनै छियै एन सी आर टी एकर कमजोरी होइ छै, तऽ ओ बच्चाके की कहऽ चाहै छियै जे शुरूसँ एन सी आर टी के प्रति रहै लए या की एन सी आर टी के बारेमे की कहऽ चाहै छियै?
जी, एन सी आर टी से की होइ छै ने कि जब हम शुरू करै छी, जब हम मान ले हमर साइंस बैकग्राउंड छै और जब हम एडवांस किताब उठायब एके बारमे तऽ हमरा कुछो नहि समझमे आयत। तऽ एन सी आर टी जब हम सिक्स क्लासके उठायब तऽ जब हम शुरू करब पढ़ब तब हमरा काफ़ी आसानी हेतै, तो आसानी होगा हमें पढ़ने में, समझने में। तो एडवांस जब हम किताबें पढ़ेंगे तो हमारे लिए वो ईजी हो जाएगा। तो कहते हैं ना, स्ट्रेस जो आता है एग्ज़ाम में, क्योंकि एक साल की बात है, स्ट्रेस जो आएगा वो आपको नहीं आएगा। तब एन सी आर टी जब हम स्टार्ट करते हैं तो बहुत ही ईजी लैंग्वेज में, बहुत ही आसान भाषा में उसमें सब कुछ लिखा होता है, तो उसको पढ़ें, उसके बाद एडवांस बुक्स की तरफ हम जाते हैं तो आसानी होती है। लेकिन ये भी सब बच्चों के लिए नहीं, जब जिन जो उन्होंने हिस्ट्री से ही मान लीजिए ग्रेजुएशन किया है तो उसको पढ़ने की क्या ज़रूरत है, हिस्ट्री की एन सी आर टीज़ ना पढ़े, लेकिन वो ज्योग्राफी की एन सी आर टीज़ पढ़े, वो इकोनॉमिक्स की एन सी आर टीज़ पढ़े। तो ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप, मैंने नहीं पढ़े थे।
अच्छा, इंटरव्यू जाहि दिन भेल तऽ इंटरव्यू देबऽ गेलियै तऽ ओहिमे कतहु अपने फँसलियै या जे इंटरव्यूमे पूरा जतेक क्वेश्चन पूछल गेल निर्भीक भऽ कऽ जवाब देलियै?
इंटरव्यू जब हमर भेल तऽ हमरा बड़ डर छलै कि होतै कि नहि होतै, क्योंकि जे हम सोच के गेल छलियै, जब जो मैंने सोचा था कि जैसा मेरा इंटरव्यू होगा, मुझसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, मैं आंसर दूंगी, मुझसे पूछा जाएगा कि बताइए बैटल ऑफ प्लासी युद्ध कब हुआ था, तो मैं तो आंसर दूंगी।
युद्ध कब हुआ था?
तो हमर एहन क्वेश्चन आंसर वाला नहि भेलै कि हम सोच सकै छी कि हम एते क्वेश्चनके आंसर देलियै।
हम्म।
हमर बड़ डिबेटमे, मतलब हम डिबेट करै छलियै एक तरहसँ कि ओ हमरा कुछो पूछै छलै तऽ हमरा कहै छलै कि नहीं नहीं एहन नहीं हो सकता, तऽ हम कहै छलियै नहीं सर हो सकता है।
अच्छा।
तो अब यहाँ पे अब मुझे समझ नहीं आया कि अब हुआ अच्छा कि नहीं, उनको पसंद आया कि नहीं। तो मुझे लगता है कैंडिडेट्स के लिए अब क्योंकि आपका नॉलेज का टेस्ट तो मेंस तक हो गया, आप मेंस क्वालिफाई करके गए हैं तो आपको आता तो है, जितने भी कैंडिडेट्स इंटरव्यू में गए हैं उनको सबको आता है।
हम्म। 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 लेकिन बहुत स्टूडेंट इंटरव्यू में छटा जाइ छथि।
जी, इंटरव्यू मुझे लगता है वहाँ आपका पर्सनालिटी टेस्ट, आपका कॉन्फिडेंस कितना है, जी, बॉडी लैंग्वेज कॉन्फिडेंस, क्या आप उतनी ज़िम्मेदारी लेने के लिए तैयार हैं जो पद आपको आगे दिया जाएगा, क्या आपकी उसके बारे में सीरियस हैं?
बॉडी लैंग्वेज।
क्योंकि हमारे जो वो इंटरव्यू के जो पैनलिस्ट होते हैं, जो बैठे होते हैं, उन्होंने तो बहुत इंटरव्यू किए होते हैं, तो वो देख के ही पहचान जाते हैं कि आप ये दिखावे की कोशिश कर रहे हैं या आप असली में इसके बारे में सीरियस हैं।
अच्छा, अहाँ बाँकी जे बच्चा अगर bpsc तैयार करथिन, खासकर लड़की, लड़कीके कतहु ने कतहु दबायल जाइ छै।
जी जी।
लड़कीके अहाँके जे तरहसँ उड़ऽके चाही, बहुत लड़की नहियो उड़ऽ चाहै छथिन, लेकिन कोनो कोनो जेना आकांक्षा सनके लड़की उड़ऽ चाहै छथिन, तऽ ओहि लड़कीके लेल की कहऽ चाहबै?
अ, मुझे लगता है कि अब हम 21वीं सदी में रह रहे हैं, तो अब आप वो सोच के चलिएगा कि आपके सामने प्लेट में लगा के रख दिया जाएगा, तो अब ऐसा होने वाला नहीं है। अगर आप में ललक है, आप में अगर लगन है, तो आप खुद कीजिए।
ई बताउ जे bpsc पर लास्ट भऽ गेलै कि एकर आगाँ अहाँ तैयारी करबै, फेर यूपीएससी मे जेबै?
जी, तैयारी तऽ लगले रहतै, हम तैयारी करब और यूपीएससी हमर मेन गोल छै, तऽ हम यूपीएससी के लेल जायब।
जेना एखन अपनेके ब्लॉकमे जेबै, रूरल डेवलप रूरल ब्लॉकमे जेबै, तऽ खासकऽ ब्लॉकमे जे होइ छै से बड़ घूसखोरी होइ छै।
जी, पहले रूरल में जायब, फिर ब्लॉक में जायब।
एगो अफसर बनबै अहाँ तऽ अपनेके कोन प्रति ओतऽ ग्रामीण क्षेत्रके डेवलपमेंट करऽमे?
कोई सरकारी अफसर बनता है तो उसके साथ ये लगा दिया जाता है। आ, हो सकता है कि आज भी जो लोग देख रहे हैं उन्हें लगे कि अरे बातें तो अभी बहुत हो रही हैं, आगे जाके तो सब ऐसे ही, लेकिन वही कहना है कि एक के अगर बारे में आप ऐसा सुनते हैं तो आप दूसरों को ना जज करें उस हिसाब से।
कतहु ने कतहु ब्लॉक लेवल पर बहुत ज्यादा घूसखोरी होइ छै, तैँ कहलहुँ हेँ।
वो तो वो होता ही है, लेकिन अगर आप अगर सही हैं, आपको अगर नहीं करना है, ऐसे बहुत से अफसर हैं जो एग्जाम्पल हैं, जिन्होंने आ, मतलब अपना इवन वो सैलरी तक अपना अपने पास ना रख के वो ग्रामीण क्षेत्र में या शिक्षा के ऊपर या स्वास्थ्य के ऊपर वो खर्च लगा देते हैं।
हूँ एग्जाम हँ लगा दै छथिन।
तो ऐसे भी अफसर हैं, तो हमें उन्हें भी देखना चाहिए, उनसे भी प्रेरित होना चाहिए।
हूँ।
और सबसे पहले तो मुझे लगता है ब्लॉक में जो मेरी, मुझे लगता है कि मेरा जो आ, वो होगा रिस्पॉन्सिबिलिटी, वो होगा शिक्षा की तरफ।
अच्छा, ग्रामीण क्षेत्रमे अपने शिक्षा पर ज्यादा जोर देबै।
ग्रामीण से जी, ग्रामीण से जो हमने देखा है सरकारी स्कूल, कोई नई बात नहीं है, हम सब जानते हैं सरकारी स्कूल की क्या स्थिति है। फंडिंग होती है बिल्कुल, सरकार की तरफ से पैसा आता है, वहीं पे कहीं कुछ इंटरमीडियरीज या कहते हैं बीच के कुछ लोग जो होते हैं जिनकी वजह से वो सही पैसा जहाँ लगना चाहिए वहाँ नहीं लग पाता।
मतलब आकांक्षा बैसथिन पद पर तऽ सबसँ पहिले ग्रामीण क्षेत्रके शिक्षा पर ज्यादा ध्यान देथिन।
एडमिनिस्ट्रेशन। शिक्षा, जी जी, शिक्षा, शिक्षा कहते हैं ना हमारा बैकबोन है। शिक्षा अगर अच्छी होगी, बच्चों को अगर वैसा इन्वायरमेंट मिलेगा तो वही तो हमारा भविष्य है।
हँ। हूँ। सर, अपने बचिया जे छथिन से बहुत बड़का चीज अचीव केलखिन हेँ, तऽ अपने कतेक खुशी मिल रहल अइ आ कतेक सपोर्ट भेटलनि?
ऐसा है कि ये बच्चे स्टार्टिंग से ही, मतलब स्कूलिंग स्टेज से ही हमें इसके ऊपर उम्मीद थी कि ये निश्चित रूप से एक दिन यूपीएससी में अपीयर होगी। और जो हमारा अपना था एक, एक जो हमने एम्बिशन अपने लाइफ में बनाया था, तो हम शायद लास्ट स्टेज पे हम मतलब जाके थोड़े से चूक गए थे, तो ये उम्मीद इसी से थी। तो उसका ये फर्स्ट स्टेप आप इसको मान सकते हैं कि हमारे स्टेट में, और वो चूँकि यहाँ आ गई थी अपने यहाँ पे, तो इसका एमएससी इसका फिनिश हुआ, तो हम लोगों ने ही कहा कि यूपीएससी तो है ही आपका जो है ना एम, बट जब यहाँ पे आए हो तो <clears throat> तो स्टेट जो हमारा जो है यहाँ का, तो उसमें भी अपीयर होना चाहिए। तो उसमें अपीयर हुई तो थोड़ी अनमने मन से हुई, मतलब इसको ये लगा कि पता नहीं स्टेट के बारे में इतना मुझे नहीं मालूम है, और इनफैक्ट नहीं मालूम था इसको।
मालूम
यहाँ पे आके सबसे ज़्यादा इसको अगर मेहनत हुआ होगा हमारे समझ से, तो अपने स्टेट के बारे में इसको मान जानकारी लेने में, बट उसने अचीव किया उसको।
जानकारी
और अल्टीमेटली इसका जब रिटन एग्ज़ाम हो गया तो मुझे पूरी उम्मीद हो गई कि शायद इसका अब इस बार हो जाना चाहिए। इंटरव्यू हुआ, इंटरव्यू के बाद जब ये आई बाहर तो मैंने जब उससे इस बारे में पूछा कि इंटरव्यू कैसा हुआ, तो ये बताई कि मुझे यही नहीं पता कि इंटरव्यू अच्छा हुआ या बुरा हुआ, क्योंकि हमसे, हमसे कोई भी ऐसा प्रश्न नहीं पूछा गया जिसका एक ही आंसर होता हो। वो जब आंसर हमने दिया है ना, उसमें जैसे ऐसा हो रहा था कि जैसे एनालिसिस किया जा रहा हो, हमने कुछ बोला, उन्होंने कुछ ऐड कर दिया, उसके बाद हमने कुछ ऐड कर दिया, फिर एक ने और उसमें ऐड कर दिया, तो एक just as like the debate, तो ऐसा हुआ।
डिबेट।
तो मैंने कहा बेटा आपने अपना हंड्रेड परसेंट दिया, अब उसके ऊपर है कि वो आपके बारे में क्या सोचते हैं। तो इस प्रकार से तो जब इसका रिज़ल्ट आने वाला था तो वो मुझे सीन याद आ रहा था ये इंटरव्यू वाली कि जो इसने बताया था। तो लेकिन जब उससे पहले कि मैं इसका रिज़ल्ट जब देख रहा था तो ये अपना एक, एक अलग जो, जो, जो है, जो है रिज़ल्ट ये भी अपना एक जगह मतलब देख रही थी। तो अचानक ये आकर के बोली कि ऐसे ऐसे हमारा हो गया पापा। तो उस वो जो था हमारे लिए क्षण, तो वो जो क्षण था मेरे लिए वो मतलब आँख में आंसू आ गया कि शायद मुझे अपना याद आ गया कि जो मैं अचीव नहीं कर पाया आज, और इसके थ्रू हमें लगा कि हमने अचीव कर लिया।
ओहि हँ, ओहि क्षण केहन छल? हम अपन अहाँ अपन अधूरा चीज देखलियै।
जी जी अचीव हमने कर लिया।
पापा की परी, सहीमे कहलहुँ ई पापाके परी छथिन। आ ई पापाके परी एतहि पंख नहि स्टॉप कऽ रहल छथिन, ई पंखसँ बहुत आगाँ उड़ऽ चाहै छथिन। आ हमरा लागैए जे पापाके जे अधूरा सपना छलनि जे ओ ओतऽ तक पहुँच कऽ एक कदम पीछा हुनका हटऽ पड़लनि, ओ नहि कऽ पेलखिन, अचीव नहि कऽ पेलखिन, से ई पापाके परी अचीव करथिन आओर पूरा अपन परिवार, अपन राज्य, अपन गाँव, अपन देश, हर जगहके नाम जे छै से रोशन करथिन। तऽ एहि वीडियोके ज़्यादासँ ज़्यादा शेयर करियौ ताकि जे स्टूडेंट छथिन ओ हुनका ई हिनकर जे छलनि हेँ पढ़ैके स्ट्रेटिजी ओ सुनथिन आओर केना की तैयारी कयल जाइ छै, टाइम टेबल आओर कतेक पेशेंस रखबाके चाही एहि एग्जामके लेल, हुनका किछु ने किछु हिनकासँ सीख भेटतनि। तऽ हम अपन सहयोगीके साथ अहाँ सबसँ विदा लै छी। धन्यवाद।